तो आजकल लोग जो है बिना सप्लीमेंट के body क्यों नहीं बना पा रहे हैं? क्योंकि रीज़न ये है कि जब वो जिम में ज्वाइन करते हैं या उससे पहले उन्हें दिमाग में ये डाल दिया जाता है कि बिना सप्लीमेंट के आपकी body ग्रोथ ही नहीं कर सकती, आप बिना सप्लीमेंट के body नहीं बना सकते। अब होता क्या है कि उस बंदे के दिमाग में ये बैठ जाता है कि मैं बिना सप्लीमेंट के body बना ही नहीं सकता। और जब कोई ये सोच लेगा कि यार मैं इस चीज़ के बिना नहीं कर सकता तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल GYM GURU में एक और नए वीडियो के साथ। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है सप्लीमेंट एंड steroids पर। मुझे ऐसा लगता है ना कि आज के टाइम में लोगों को supplements और steroids के बीच में जो फ़र्क है बीच का वो समझ में नहीं आ रहा है। लोग supplements को स्टेरॉइड मानते हैं, steroids को ही सप्लीमेंट मानने लग गए हैं। ये प्रॉब्लम जो है बहुत बड़ी क्रिएट हो गई है आज के टाइम में। और इस प्रॉब्लम से क्या है, जो लोग जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं और जो लोग supplements लेते हैं उनके बारे में जो है लोगों के मन में अलग-अलग गलत धारणाएं बन गई हैं। लोगों को लगता है कि supplements और steroids जो है दोनों एक ही चीज़ है, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों में बहुत फ़र्क है, दोनों चीज़ें अलग-अलग है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है दोनों में। जब मान लीजिए आप जिम में किसी में वर्कआउट कर रहे हैं और एक बंदा है जिसकी body बहुत ही अच्छी है और आप उसके पास जाते हैं, आप उससे पूछते हैं कि भैया आप कब से वर्कआउट कर रहे हैं और क्या आपकी डाइट है, कैसी आप एक्सरसाइज करते हैं, किस तरह का आपका वर्कआउट होता है, और फिर आप पूछते हैं उसकी सप्लीमेंटेशन के बारे में क्या आप ले रहे हैं। तो जब वो बंदे से आप पूछते हैं कि supplements का आप इस्तेमाल कर रहे हैं और वो बंदा अगर कह देता है कि हाँ भाई मैं, वो ईमानदारी से बता देता है कि हाँ भाई मैं इन supplements का यूज़ कर रहा हूँ और मैं supplements ले रहा हूँ, तो जैसे ही वो बोलता है कि हाँ मैं supplements लेता हूँ, तो लोगों के दिमाग में ना जो बिगनर्स होते हैं खासकर या जिन लोगों को जो है जिम करे ज्वाइन करे हुए ज़्यादा वक्त नहीं होता है, उनके दिमाग में supplements को लेकर एक अलग ही थिंकिंग बन जाती है और उस बंदे के प्रति उनका पूरा माइंड ही चेंज हो जाता है। वो लोग बस जैसे ही बोलता है कि भाई supplements मैं लेता हूँ या उन्हें पता लग जाता है कि यार ये सब बंदा सप्लीमेंट लेता है, बस वो लोग इस चीज़ को हटा देते हैं, उसकी डाइट, उसकी जो भी इतना डेडिकेशन है उस चीज़ को दूर रखकर ये लोग, वो लोग सोचते हैं कि भाई बंदा ये supplements लेता है और supplements की वजह से ही इसकी body बनी है। कोई ये नहीं देखता कि भाई वो कब से वर्कआउट कर रहा है, क्या उसका कितना उसकी मेहनत है उसके पीछे, नहीं, सप्लीमेंट लेता है इसलिए उसकी body बनी है। बाकी सब चीज़ें उसको अलग रख देते हैं और एक तरफ रख देते हैं supplements. तो केवल सप्लीमेंट से ही उसकी body बनी है। तो क्या दोस्तों ये पॉसिबल है? जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं और काफ़ी टाइम से वर्कआउट करते हैं वो लोग जानते हैं कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, कि लोग क्या सोचते हैं supplements के बारे में। आज के टाइम में लोग supplements को steroids की तरह समझने लग गए हैं या ये सोचते हैं कि supplements जो है steroids की तरह रिजल्ट देते हैं। तो supplements लेने वाले का जो दिमाग में धारणा बनी हुई है लोगों की, मैं उसे तोड़ना चाहता हूँ आज कि भाई supplements लेने वाला कोई ऐसा चमत्कार नहीं होता सप्लीमेंट लेने की, ऐसे कि आप सप्लीमेंट खा के ही body बना लोगे। सप्लीमेंट आप लेके देख लीजिए, जो लोग नहीं लेते हैं मैं उनसे कहता हूँ आप सप्लीमेंट लेके देख लीजिए, तब भी अगर आपकी केवल सप्लीमेंट से body बन जाए तो। मैं लिख के देता हूँ, अगर कोई बंदा बिना डाइट और ट्रेनिंग के केवल सप्लीमेंट से body बना ले, मैं लिख के देता हूँ ऐसा कभी नहीं होगा, कभी हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। बिना डाइट और ट्रेनिंग के एक अच्छे खासी आपका, अगर आपका डेडिकेशन नहीं है तो आप बिना डेडिकेशन के body नहीं बना सकते। केवल सप्लीमेंट से अगर body बनती तो दुनिया में इतने पैसे वाले लोग हैं, आप समझ रहे हैं मैं किन की बात कर रहा हूँ, जो इंडिया में ही देख लीजिए काफ़ी लोग जो अनफिट है लेकिन अच्छा खासा पैसा है उनके पास, तो वो उन लोगों के पास इतना पैसा है तो वो सप्लीमेंट खा के क्यों नहीं body बना लेते? क्योंकि नहीं बन सकती, केवल सप्लीमेंट से body नहीं बनती है। अब एक अफवाह ये होती है कि जो सप्लीमेंट लेते हैं उनको जो है बहुत सी प्रॉब्लम हो जाती है। सप्लीमेंट लेने वाले जो है सप्लीमेंट नहीं लेना चाहिए, ऐसा आप लोगों ने कई जगह सुना होगा कि भाई साहब सप्लीमेंट का बिल्कुल अभी इस्तेमाल ना करें, सप्लीमेंट लेने से जो है बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। बहुत सारी प्रॉब्लम कैसी आती है कि लिवर या किडनी में प्रॉब्लम आ जाती है। और एक जो बहुत बड़ी र्यूमर है जो बहुत पहले से मैं सुनते आ रहा हूँ, अपने जब बचपन में छोटा था जब से मैं सुनता आ रहा हूँ कि सप्लीमेंट इसलिए नहीं लेना चाहिए क्योंकि पाउडर खाने से जो है सेक्सुअल प्रॉब्लम आपको आ जाती है। या आपने भी कई जगह सुना होगा कि जो है सप्लीमेंट नहीं खाना चाहिए आपको, जो है मर्द अगर आप हैं तो आपको सेक्सुअल प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, पर ऐसा कुछ नहीं है। ये जो प्रॉब्लम्स हैं बता रहे हैं आप, किडनी और लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाती है, सेक्सुअल प्रॉब्लम आ जाती है, ये होता है steroids में। जब बंदा steroids लेता है तो उसे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, supplements लेने वाले को ये प्रॉब्लम नहीं होती है। वो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा कि जब ये प्रॉब्लम होती है सप्लीमेंट लेने वाले को तो क्यों होती है, इसका भी जो है मिथ को मैं तोड़ूंगा। पहले हम इस टॉपिक पर बात कर लेते हैं। अब एक बात ये करता हूँ कि क्या फ़र्क होता है अगर एक बंदा सप्लीमेंट ले रहा है और एक बंदा सप्लीमेंट नहीं ले रहा है। तो दोस्तों एक बंदा है जो सप्लीमेंट लेता है और एक बंदा सप्लीमेंट नहीं लेता है, दोनों की जेनेटिक पोटेंशियल सेम है, दोनों की डाइट सेम है, दोनों की ट्रेनिंग सेम है, दोनों का रेस्ट पीरियड भी सेम है, सब कुछ सेम है, लेकिन एक बंदा उनमें से सप्लीमेंट ले रहा है और एक नहीं ले रहा है। तो मेरा यकीन मानिए उनकी body में 20% का फ़र्क होगा ओनली, थोड़ी 20% body जो है सप्लीमेंट लेने वाले की अच्छी होगी। अगर दोनों की जेनेटिक्स सेम है, दोनों का डाइट ट्रेनिंग सब कुछ सेम है। हाँ, अगर यहाँ पर मैं बताता हूँ, अगर आपके सप्लीमेंट नहीं लेने वाले के जेनेटिक्स ज़्यादा अच्छे हैं, उसकी डाइट ज़्यादा अच्छी है, ट्रेनिंग इंटेंस ट्रेनिंग करता है वो, तो उसकी body सप्लीमेंट लेने वाले से भी ज़्यादा अच्छी होगी। मैं लिख के दे सकता हूँ, ये चीज़ प्रूफ है साइंटिफिक कि आप सप्लीमेंट लेने से नहीं बनेगी body, आपके जेनेटिक्स अगर किसी से ज़्यादा अच्छे हैं तो आपकी body उसके बजाय ज़्यादा अच्छी ग्रोथ होगी, ज़्यादा अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे।
डाइट आपकी अच्छी है तो आप और कोई बंदा डाइट नहीं ले रहा है और supplements का ही यूज़ कर रहा है तो उसकी body नहीं बनने वाली। सप्लीमेंट से केवल body नहीं बनती है, मैं पहले ही बोल चुका हूँ, सप्लीमेंट से केवल body नहीं बनती, आपकी डाइट अच्छी होनी चाहिए, जो न्यूट्रिशन है आपको डाइट अच्छी प्रोवाइड कराएगी। अब लोगों के दिमाग में क्या रहता है कि जो बंदा सप्लीमेंट ले रहा है और अगर वो डाइट नहीं भी लेगा या कोई आप में से सप्लीमेंट ले रहा है, ये सोचता है कि यार मैं डाइट नहीं लूँगा तो भी चलेगा, मैं स्किप कर दूंगा, उसकी जगह मैं सप्लीमेंट का इस्तेमाल शुरू कर रहा हूँ तो सप्लीमेंट ले लेता हूँ उसकी जगह। तो एक बात ध्यान रखिए, दुनिया में ऐसे कोई सप्लीमेंट नहीं बना जो डाइट को रिप्लेस कर सके। आप कभी डाइट को स्किप करके जो है सप्लीमेंट का इस्तेमाल नहीं करें। बहुत से supplements में ये लिखा आता है कि जो है मील रिप्लेसमेंट सप्लीमेंट है, पर मील रिप्लेसमेंट सप्लीमेंट ऐसा कोई नहीं होता है। हाँ, जब आपके पास टाइम नहीं है या आप ट्रैवलिंग पर हैं, अगर आप अपनी मील नहीं ले पा रहे हैं तब आप सप्लीमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप प्रोटीन पाउडर्स का इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आप डाइट प्रोटीन ऑफ सोर्स आपको फूड से मिल रहा है तो आप पहले ही उसे प्रायोरिटी दें। तो अब मैं सबसे पहले जो शुरुआत में बात कर रहा था कि supplements के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जो लोग कहते हैं कि भाई सप्लीमेंट से जो है साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, सप्लीमेंट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, तो उन लोगों के लिए मेरा जवाब ये है कि supplements के साइड इफ़ेक्ट होते हैं, लेकिन कब होते हैं और दो कंडीशन होती है जिससे supplements के साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर मैं जो supplements के साइड इफेक्ट बता रहा हूँ, यहाँ पर मैं वे प्रोटीन, क्रिएटिन सब चीज़ को इंक्लूड कर रहा हूँ। तो जो सप्लीमेंट के साइड इफेक्ट्स हैं, पहले जो सबसे बड़ा रीज़न होता है वो होता है ओवरडोज। जब आप supplements का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या उसका सही तरह से उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, जब आप उसको इस्तेमाल करना चाहिए, जब उसको लेने का सही तरीका नहीं होता है और उसका रूटीन गलत तरह से यूज़ करते हैं आप उसका, जब सप्लीमेंट आपको नुकसान पहुंचा सकता है, साइड इफेक्ट्स होते हैं। और दूसरा रीज़न आता है फेक सप्लीमेंट। जी हाँ, कहा जाता है कि इंडिया में जो है फेक supplements की जो मार्केटिंग है वो बहुत ज़्यादा है, मार्केट बहुत बड़ा है फेक सप्लीमेंट का। यहाँ तक कहते हैं कि सेवेंटी परसेंट जो सप्लीमेंट है वो फेक है इंडिया में। हालांकि मैं इस आंकड़े को सही करना चाहूँगा कि सेवेंटी परसेंट सप्लीमेंट जो है मार्क-, मार्केट में नहीं मिल, मार्केट में सेवेंटी परसेंट सप्लीमेंट जो है फेक नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं है। ये एक तरह का जो है मेरे हिसाब से जो supplements बेचने वाले हैं उनके द्वारा बनाया गया एक झूठा आंकड़ा है कि सेवेंटी परसेंट सप्लीमेंट फेक है। सेवेंटी परसेंट सप्लीमेंट फेक नहीं हो सकता, सप्लीमेंट जो है सेवेंटी परसेंट फेक नहीं है। ये एक हाँ काफ़ी हद तक जो है सप्लीमेंट आजकल काफ़ी नकली बिक रहा है, बहुत जगह हमने देखा भी होगा, अभी न्यूज़पेपर में आया था कि सप्लीमेंट बहुत जगह नकली पकड़ा गया है, पर इतना ज़्यादा मार्केट में जो है सप्लीमेंट इतना भी फेक नहीं मिलता है जितना बताया जाता है। तो अगर आपका सप्लीमेंट फेक है तो वो आपकी किडनी लिवर पर असर करता है और वो बहुत से आपको साइड इफ़ेक्ट्स दे सकता है, क्योंकि पता नहीं होता उनमें क्या वो डालते हैं, बैंड सब्सटेंसेस तक डालते हैं। कई लोग उसमें चीप क्वालिटी के steroids भी डाल देते हैं, डायनाबॉल जैसी चीज़ें जो आपको फुला देती है, मास गेनर्स में डाल दिए जाते हैं ताकि आपको रिजल्ट मिले, लेकिन बहुत ही बेकार रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही हार्मफुल होते हैं।
तो दोस्तों दो ही रीज़न होते हैं सप्लीमेंट के जो साइड इफेक्ट्स मैंने बताए, एक तो आप ओवरडोज और दूसरा होता है फेक सप्लीमेंट। इसी वजह से जो है आपको सप्लीमेंट की जो प्रॉब्लम्स होती है उनसे आपको फेस करना पड़ता है। लेकिन होता क्या है कि अब इन चीज़ों को जो है सप्लीमेंट के जो साइड इफेक्ट है इन्हें घुमा फिरा के आपको जो है लोग बताते हैं कि भाई सप्लीमेंट का यूज़ क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये साइड इफ़ेक्ट्स करती है। साइड इफ़ेक्ट्स करती है पर कैसे करती है वो नहीं बताते वो लोग कि भाई साइड इफ़ेक्ट्स ऐसे करती है। तो शुरुआत के मैं एक टॉपिक पर आता हूँ कि मैंने कहा था कि supplements से जो है साइड इफ़ेक्ट्स के लोग कहते हैं कि जो है आपको सेक्सुअल प्रॉब्लम भी आ सकती है या फिर जो है आपको किडनी लिवर से भी आपका डैमेज हो सकता है। तो ये जो लक्षण है ये ज़्यादातर जो है स्टेरॉयड के नुकसान, स्टेरॉयड के साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ना कि supplements के। फेक सप्लीमेंट हुआ तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, या ओवरडोज हुआ तो जाहिर सी बात है आप प्रोटीन हद से ज़्यादा कंज्यूम करेंगे body के अंदर तो आपको लिवर में लिवर से लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी ही, ज़्यादा प्रोटीन का आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो। तो ओवरडोज नहीं लेना है। और ये जो किडनी डैमेज होना है या लिवर डैमेज होना और सेक्सुअल रिलेटेड प्रॉब्लम आना, ये steroids के जो है साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, ना कि supplements के ज़्यादातर। तो लोग क्या करते हैं कि जो प्रॉब्लम आपको स्टेरॉइड से होती है वो चीज़ supplements को जोड़ देते हैं और supplements और स्टेरॉइड को वो एक साथ करके लोगों को इसके साइड इफ़ेक्ट्स बताते हैं कि सप्लीमेंट से ये हो रहा है दरअसल, लेकिन वो होता steroids के है। तो steroids के नाम पर सप्लीमेंट बदनाम होते हैं। और ज़्यादातर ये लोग ये जो बातें हैं वो लोग फैलाते हैं जिन्होंने या तो ज़्यादातर जिम करी नहीं होती, ज़्यादा उनको वर्कआउट का कोई एक्सपीरियंस नहीं होता है, ज़्यादा उन्होंने फिटनेस लाइन में वो लोग आए नहीं हैं, बस थोड़ा सा कभी कभार उन्होंने वर्कआउट किया और उन्होंने कहीं से सुना इधर उधर से और वो आपको बता दिया। तो अधूरा जो ज्ञान होता है ना वो लोग आप लोगों को बताते हैं और इस तरह से जो है बातें सब जगह फैल जाती है एक अफवाह की तरह, और लोगों के दिमाग में बैठ जाता है कि भैया सप्लीमेंट नहीं खाने चाहिए, सप्लीमेंट से नुकसान होता है। इस चीज़ में मैंने आप लोगों को ये कवर कर दिया कि सप्लीमेंट steroids नहीं है और स्टेरॉइड supplements नहीं है, जिन दोनों में आपको फ़र्क मालूम होना चाहिए। अगर आप रेगुलर जिम जाने वाले बंदे हैं, अगर आप बिगनर हैं, तो आपको ये चीज़ों का पता होना चाहिए ताकि आपको जो है कल कोई आप बहक ना बहक ना जाए किसी की बातों में आकर। अब लोगों का जो है सवाल ये आता है कि अगर हम supplements नहीं ले रहे हैं तो क्या हमारी body बन सकती है? ये कई लोगों का सवाल है, मेरे पास आता है कि सर हम supplements नहीं ले रहे हैं पर क्या हमारी body बन पाएगी, वो body body ग्रोथ होगी या नहीं बिना सप्लीमेंट के, ये चीज़ डिपेंड करती है सबसे ज़्यादा। अगर आप supplements नहीं ले रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैंने आपको शुरुआत में बताया, वो डिपेंड करती है आपकी डाइट पे और आपकी ट्रेनिंग पे। अगर आपकी डाइट अच्छी नहीं है, आप इंटेंस ट्रेनिंग नहीं करते हैं, तो आपकी body कभी ग्रो नहीं करेगी, आप मसल ग्रो नहीं कर पाएंगे। आपको डाइट और ट्रेनिंग, ये दो चीज़ें ऐसी है, आपको इसमें जो है आपको अच्छे से इनका ध्यान रखना होगा। कोई बात नहीं, आप सप्लीमेंट नहीं लेते हैं। मैं खुद जब सप्लीमेंट नहीं लेता था तो मैंने इस तरह की body बनाई, जैसा कि आप देख सकते हैं अभी स्क्रीन पर। तो इस तरह की जो body अगर आप देख रहे हैं तो ये body जो है नेचुरली पॉसिबल है और सप्लीमेंट लेने वाला भी नेचुरली होता है। तो ये body जो है बिना सप्लीमेंट की है, किसी तरह के उस वक्त मैं क्रिएटिन मल्टीविटामिन्स तक भी नहीं लेता था, तब भी इतनी अच्छी body थी, डिसेंट body थी, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं कहूँगा, ठीक ठाक body थी। इस टाइम पे मेरा वेट 62 केजी के आसपास था, तो ये body मेरी डिसेंट body है। तकरीबन दो साल पुरानी मेरी फ़ोटो है। तो अगर इस तरह की body आप अचीव करना चाहते हैं तो ये body जो है आराम से बिना सप्लीमेंट के आप कुछ सालों के अंदर तो इस तरह की आराम से आप body बना सकते हैं। ये बना, body बनाना कोई बिना आ, बिना सप्लीमेंट के आराम से ऐसी body बन सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। क्या होता है, ये शिकायत रहती है कि हम बिना सप्लीमेंट के जो है body नहीं बना पा रहे हैं, बिना सप्लीमेंट के हमारी body नहीं बनेगी। तो उन लोगों को मैं दिखा रहा हूँ कि भाई body बनती है बिना supplements के, मैंने खुद ने बनाई है, ऐसा कुछ नहीं है कि बिना supplements के body बनेगी ही नहीं। तो आजकल लोग जो है बिना सप्लीमेंट के body क्यों नहीं बना पा रहे हैं, क्योंकि रीज़न ये है कि जब वो जिम में ज्वाइन करते हैं उससे पहले उन्हें दिमाग में ये डाल दिया जाता है कि बिना सप्लीमेंट के आपकी body ग्रोथ ही नहीं कर सकती, आप बिना सप्लीमेंट के body नहीं बना सकते। अब होता क्या है कि उस बंदे के दिमाग में ये बैठ जाता है कि मैं बिना सप्लीमेंट के body बना ही नहीं सकता। और जब कोई ये सोच लेगा कि यार मैं इस चीज़ के बिना नहीं कर सकता, तो उसका दिमाग ना बार बार वहीं घूमता रहेगा। आप रेगुलर जिम जा रहे हो, वर्कआउट कर रहे हो, घर आ रहे हो, पर आपका दिमाग वही है कि मैं नहीं कर सकता। और जब आप कोई सी चीज़ पर डाउट आपके दिमाग में आ जाता है तो आप उस चीज़ में अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देते हैं, और होता यही है, आप वहाँ पर अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे, आपका जो माइंड है वो वहाँ पर नहीं है, आपका मसल माइंड से कनेक्शन नहीं हो पा रहा है, और body रिजल्ट ये होता है कि body ग्रोथ नहीं होती है, क्योंकि आपके दिमाग में ये चल रहा है कि यार बिना सप्लीमेंट के तो body बन ही नहीं सकती ना। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मैंने जब जिम ज्वाइन करी थी तो मुझे किसी ने ये नहीं बताया कि आपको जो है सप्लीमेंट लेने पड़ेंगे। अगर शायद हो सकता था मुझे उस वक्त कोई बोलता, जब मुझे नॉलेज बिल्कुल नहीं थी, मुझे कोई बोलता कि यार तुम सप्लीमेंट नहीं लोगे तो तुम्हारी body नहीं बनेगी, और मेरा दिमाग वहीं घूमता कि यार मैं बिना सप्लीमेंट की body नहीं बना सकता। लेकिन नहीं, मैंने वर्कआउट किया, डाइट ली, रेगुलर जिम गया, रिज़ल्ट बहुत धीरे धीरे मिलते हैं, बहुत धीरे धीरे। शुरुआत में आपको हो सकता है अच्छे खासे रिजल्ट मिल जाए शुरुआत में जब आप ज्वाइन करेंगे तीन चार महीने के अंदर, लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है प्रोसेस बहुत धीरे धीरे स्लो स्लो होता जाता है। जितना आप सोचते हैं उससे कई गुना इसमें जो है टाइम लगता है body ग्रोथ होने में, पर रिजल्ट मिलते हैं, मिलेंगे रिजल्ट, टाइम लगेगा। ये कुछ महीनों का टाइम नहीं होता, बहुत साल लग जाते हैं। बॉडी बिल्डर्स अपनी पूरी ज़िंदगी निकाल देते हैं तब जाके जो है रिजल्ट मिलते हैं। मैं यहाँ पर उनकी जो साइकिल वगैरह चलाते हैं उनकी बात नहीं करूँगा, जिस तरह की वो ड्रग्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, पर तब भी डेडिकेशन उनका बहुत ज़्यादा होता है हम लोगों से। वो उनकी ज़िंदगी है, वो ले रहे हैं, उनकी बात अलग है, उनको इसी लाइन में जाना है, वो इससे कमाई कर रहे हैं, तो उनसे हम कंपेयर नहीं कर सकते कि यार वो लोग लेते हैं तो हम भी लेंगे। तो दोस्तों मेरी आज की जो वीडियो थी वो इसी पर थी कि बिना supplements के बिल्कुल body बन सकती है। और दूसरी बात कि आप ये जो steroids और सप्लीमेंट के बीच में जो फ़र्क है वो लोग आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं, जिसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो होता क्या है ना कि आज के टाइम पर कोई बंदा अगर supplement लेकर body बना भी रहा है, वो supplements लेता है और वो बोलता है कि मैं सप्लीमेंट लेता हूँ, तो उसे ना अलग तरीके से देखा जाता है, उसकी उसके प्रति हमारी सोच ही बदल जाती है, उसके प्रति हमारी थिंकिंग बदल जाती है। हम उसकी मेहनत नहीं देखते, हम उसकी डेडिकेशन नहीं देखते, वो कितने टाइम से जो है वर्कआउट कर रहा है, रेगुलर वर्कआउट कर रहा है, वो चीट मील्स नहीं करता है, वो बंदा रेगुलर जो है अपनी उसका इतना डिसिप्लिन है उसकी डाइट में, उसकी एक्सरसाइज में, इतनी इंटेंस ट्रेनिंग करता है, उसके बावजूद भी लोग उसकी वो चीज़ें ना देखकर उसकी इस चीज़ को देखते हैं कि यार वो बंदा सप्लीमेंट लेता है। अगर केवल एक सप्लीमेंट लेने से अगर body बन जाती ना तो बहुत लोग सप्लीमेंट खा के ही body बना लिए होते। समझ रहे हैं आप? मैं एक चैलेंज देता हूँ, अगर कोई बंदा केवल supplements खाए और घर पे बैठा रहे, या चलो वर्कआउट भी करने आ जाए, केवल supplements ले, डाइट नहीं लेगा, ट्रेनिंग भी कर लेगा चलो, पर बिना डाइट के वो नहीं बना सकता। सबसे पहली प्रायोरिटी होती है आपकी डाइट, उसके बाद आपकी ट्रेनिंग, इंटेंस ट्रेनिंग और रेस्ट। इनके बिना आप body नहीं बना सकते। उसके बाद आपके बाद में आते हैं आपके जेनेटिक्स, बाकी चीज़ें और भी। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपकी body ग्रोथ के ऊपर। टाइम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपको इस लाइन में। अगर आपको फिट होना है या आपको body बनानी है, मस्कुलर होना है, तो उसमें तो बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। कम से कम चार साल के अंदर आपको जो है रिजल्ट देखने को मिलते हैं बहुत अच्छे, और धीरे धीरे करके आठ दस बारह साल के बाद जो है आप अपने जेनेटिक पोटेंशियल पर पहुंच पाते हैं और फिर आपको अच्छे खासे रिजल्ट दिखाई देते हैं। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ ये कुछ महीनों का काम नहीं है, बहुत साल लगते हैं लोगों को जब जाके body बन पाती है। तो उस बंदे को आप इस तरह से देखना बंद कीजिए कि यार वो बंदा सप्लीमेंट ले रहा है तो केवल इसलिए body बना रहा है, डब्बे वाली body है।
डब्बे से body नहीं बनती, किसी एक डब्बा आप खा लीजिए, एक डब्बे से body बन जाए तो एक डब्बा खाने से कोई body नहीं बनती। लोग सोचते हैं, कई बच्चे जिम में आते हैं मेरे, वो कहते हैं भैया मैं वो गेनर ले लूँ, वो डब्बा ले लूँ तो मेरी body बन जाए। दोस्तों इसमें सप्लीमेंट का जो है आपकी body में कोई इतना बड़ा कोई खास योगदान नहीं होता है कि supplements से केवल आप body बना लेंगे। आपकी मेहनत, आपकी डेडिकेशन, आपकी डाइट, आपकी ट्रेनिंग, वही सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। और supplements को steroids की तरह देखना बंद कीजिए और steroids को भी जो है आप सप्लीमेंट समझना की गलती मत कीजिए। दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो आज का टॉपिक यही था। अब इस टॉपिक को ख़त्म करने से पहले, इस वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि कुछ लोगों के दिमाग में ना एक सवाल घूम रहा होगा, जो काफ़ी बुद्धिजीवी लोग हैं, वो लोग ये सोच रहे होंगे कि आपने अभी कहा सर कि जो लोग इतना टाइम लग जाता है वो लोग body बनाने में, आम लोगों को इतना टाइम लगता है, लेकिन ये जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं, जो बॉलीवुड एक्टर्स होते हैं, ये लोग छः छः महीने में, आठ आठ महीने में या साल भर के अंदर ही ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं अपनी body को, स्किनी से या फैट से मस्कुलर हो जाते हैं, ये कैसे करते हैं? तो इन सवालों का भी जो है जवाब मैं दूंगा। अगर आपको इन सवालों का जवाब चाहिए, इस पर भी मैं एक वीडियो लाऊंगा। अगर आपको इस पर जो वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके लिखिएगा, मैं इस पर भी वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। और वीडियो को जो है लाइक करके जाइएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिएगा। ओके बाय, मिलते हैं, टेक।